नमस्कार आप देख रहे हैं पटना न्यूज 24 लाइप आज हैं हम लोग मधुनी परखंड के यूपी और बिहार के बांसी पूल पे आप मेरे पीछे जो देख सकते हैं परसासन है यहां पे लगी हुई है और दारू जो है जो यूपी से लोग पी के आ रहे हैं लगातार एक का एक चेकिंग किया जा रहा है अभी तक तीन लोगों को तीछे बस में पकड़ करके बैठा दिया गया है क्योंकि उनके जो अलकोहल चेक करने का जो मसीन बताई है उसी के बिना पे वो लोग उनको अंदर भेज चुके हैं हलाकि मैं आपको बता दूँ कि परसासन पूरा अलट पे है इससे आम लोगों को जितना फाइदा है एक एक चीजे लोग मजदूर लोग होते हैं मैं जस्ट आपको केमरामें से गुजारिस करूंगा इधर दिखाए जस्ट सामने यूपी है जहां से लोग हैं दारू पी के आते हैं और खुलियाम चले जाते थे इसमें ल और क्या अधिकारी इस तरह के ऊथ्राइज हैं उनकी मसीने काम करती हैं किस तरह काम करती हैं सारी जनकारी हम आपको लगा इसी अपडेट में देंगे जब पुलिस वावे भाई साब से हम बात करना चाहें कि सर में कुछ बात करना चाहता हूं तो उन्हेंने मुझे साथ माना कर दिया कि मैं ऑथराइज नहीं हूँ हाला कि यह जो डिवाईज है इनके मुबाईल फोन से इंटरनेट से कनेक्टेड है और हाथ में जो छोटा सा डिवाईज है जिसमें फूखना है यह ब्लूतूट डिवाईज एक दूसरे से कनेक्टेड है इसमें फूखने पे 100% है अगर कम भी रहा तो भी अलकोहल का मातरा साबित होता है और उन्हें महां सखड़ी हुई बस से उनमें बिठा दिया जाता है और इस भाई साइब को इसका बिल्कुल पता नहीं है और यह जेल जाने वाले है दूसरी चीज जब हमें मसीन पे डाउट हुआ था हमारे सीनियर पत्रकार दिनेर सुकला जी से हम लोग न दिखा है हाला कि अभी भी मसीन में मुझे डाउट बना रहा जबकि दूसरे एक इनसान जो राच राइगीर थे इनसे रिक्वेस्ट किया गया हला कि फूक नहीं रहे थे कि इन्हों नहीं डर था जबकि इन्हों नहीं लिया था यहां इस मसीन की सही और गलत साबित होनी ही कि उसके बाद यह रिजल्ट आया और इनका पूरा डेटा आ गया जो इन्हों अपना एज बताया और इसमें मसीन की सची साबित हुए ख़बर दे रहे थे मुझनी ब्लॉप से पटनानी 24 लाइब के लिए सब्वुदे गंतारी इच्जाए